हाय फ्रेंड, सौम्या किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपके पास लेकर आई हूँ fruit custard, जो खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता ही है और बहुत ही पौष्टिक होता है। यदि फल ऐसे ही नहीं खाते बनते हैं तो आप कस्टर्ड बनाकर खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। किटी पार्टी हो घर में या कोई गेस्ट आए हैं घर पर या फिर बच्चों को फल खिलाना है तो ज़रूर कस्टर्ड बनाइए। तो ठंडा ठंडा कस्टर्ड बना के सर्व करें, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। ये देखिए, दिख रहा है ना बढ़िया। शुरू करते हैं कस्टर्ड बनाना। आधा लीटर दूध ले लिया है हमने। दूध आप कोई भी ले सकते हैं, पैकेट वाला भी या बंदी वाला भी। और ये हम दूध थोड़ा सा कटोरी में ठंडा दूध निकाल ले रहे हैं। इसमें हम कस्टर्ड पाउडर घोलेंगे। तो ये कस्टर्ड ले लिया है हमने, कस्टर्ड पाउडर आता है रेडीमेड। ये कस्टर्ड पाउडर आप कोई भी कंपनी का ले सकते हैं। अब ये ठंडे दूध में हम कस्टर्ड पाउडर डाल रहे हैं। ये कस्टर्ड पाउडर को हम घोल लेंगे, अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। गिठली दाने बिल्कुल ना रहें। ये देखिए, ठंडे दूध में ही कस्टर्ड पाउडर को घोलें। ये घुल गया है और ये दूध में हम शक्कर डाल देते हैं। करीब फोर टेबल स्पून में इसमें शक्कर डाल रही हूँ। टेबल स्पून थोड़े बड़े साइज की है, टू टेबल स्पून डाल चुके हैं। टू टेबल स्पून और इसमें डाल दे रहे हैं। ये देखिए, ये फोर टेबल स्पून शक्कर डाल दी है हमने और अब इसको उबलने रख दे रहे हैं। दूध में शक्कर पहले ही डाल दें तो दूध उबलने के साथ साथ शक्कर भी आसानी से घुल जाएगी बहुत अच्छी तरीके से। तो दूध में पहले उबाल ले लेते हैं। मैंने वीडियो में पहले बटर स्कॉच आइसक्रीम बनाना भी बताया है, वो भी कस्टर्ड पाउडर से बनती है। उस पर भी हम कस्टर्ड पाउडर डालते हैं। उसका वीडियो का लिंक आप नीचे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। और ये दूध में भी हमारा उबाल आ चुका है। ये देखिए, बढ़िया उबल चुका है दूध। चम्मच साइड में रख दी है हमने और जो घोल हमने तैयार किया है कस्टर्ड पाउडर का वो इसमें डाल देते हैं। ये देखिए, हम कस्टर्ड पाउडर डालते हैं तो वैसे ही ये गाढ़ा होने लगता है। ये कटोरी में लगा है, इसमें दूध डाल के भी निकाल लेते हैं। ये खाली कर लिया है हमने कटोरी का पूरा और इसको लगातार चलाते जाएंगे, मिक्स करते जाएं, चम्मच से लगातार चलाते जाएं क्योंकि ये बहुत जल्दी गाढ़ा होने लगता है। कस्टर्ड पाउडर का घोल डालने के बाद सिर्फ दो तीन मिनट ही अच्छे से उबाल लें और लगातार चलाते रहें। हमने इसे बढ़िया उबाल लिया है और इसको हम टेस्ट करके देख सकते हैं। थोड़ा सा उंगली से टेस्ट करके देख लें, इसमें कस्टर्ड पाउडर की कचान तो नहीं आ रही है। वैसे ये काफ़ी अच्छे से उबल चुका है दो तीन मिनट, पर चाहे तो आप चेक कर लें पहले। ये हमारा हो चुका है, हम इसको नीचे उतार ले रहे हैं। ये देखिए, लेकिन इसको हम लगातार चलाते जाएंगे।
आप इसे लगातार चलाते जाएं चम्मच से तो ये गाढ़ा नहीं हो पाएगा, नहीं तो गाढ़ा होके जम जाएगा। तो इसे हम लगातार चलाते जा रहे हैं, ठंडा हो जाने देंगे सिर्फ हम इसे लगातार चलाते हुए, इसमें मलाई सी नहीं जम पाएगी। और इसे जब अच्छा चला लें लगातार, ठंडा सा हो जाए, उसके बाद आप चेक कर लें, बढ़िया ठंडा हो जाता है, भाप निकलना बंद हो जाती है। तो आप इसे एक किसी डिब्बे में रख सकते हैं। ये मैंने एयरटाइट डिब्बा लिया है, इसमें इसका सारा घोल डाल दे रही हूँ। ये कस्टर्ड पाउडर का घोल हमने सारा निकाल लिया है इसमें, ये देखिए पूरी तरीके से खाली कर लिया है। ये कस्टर्ड हमारा अभी तैयार हो गया है। अब इसमें सिर्फ फल डालना बाकी है। तो ये ठंडा हो चुका है काफ़ी अच्छे से। अब इसमें हम फल डाल सकते हैं। ये चीकू, एप्पल, अंगूर और अनार, ये सभी फल हम इसमें डाल दे रहे हैं। आप चाहें तो केला भी डाल सकते हैं, लेकिन केला आप तुरंत सर्व करें तभी डालें, केले के छोटे-छोटे पीस करके। ये देखिए, ये सभी फलों को हमने मिक्स कर लिया है। कस्टर्ड हमारा भी तैयार हो गया है, लेकिन इसे हम गर्म-गर्म सर्व नहीं कर सकते हैं। ये इतना ठंडा नहीं हुआ है, इसे फ्रिज में ठंडा करके ही सर्व किया जाता है। इसका ढक्कन लगा दिया है हमने और इसे फ्रिज में रख देते हैं। फ्रिज में एक घंटा ठंडा होने के लिए रख देंगे। कस्टर्ड जब ठंडा हो जाए तब निकाल लें। ये हमने निकाल लिया है। हमने इसे एक डेढ़ घंटे ठंडा होने दिया। ये काफ़ी अच्छा ठंडा सा हो गया है, तो इसे हम सर्व कर सकते हैं। कस्टर्ड को ठंडा ठंडा सर्व करें, बहुत टेस्टी लगता है। गरम गरम नहीं सर्व किया जाता, इसलिए इसे फ्रिज में रख दिया जाता है बनाने के बाद। तो ये कस्टर्ड हमारा बढ़िया रेडी हो गया है सर्व करने के लिए। ठंडा ठंडा कस्टर्ड आप सर्व करें, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। घर में बच्चे हों, बुजुर्ग हों, या किटी पार्टी हो, या कोई मेहमान आए हों, उनको भी आप ये कस्टर्ड सर्व करें, बहुत टेस्टी लगता है। है ना बहुत ही आसान तरीका बच्चों को भी फल खिलाने का। ये देखिए कितना बढ़िया कस्टर्ड बनके तैयार हो गया है हमारा। तो बना लीजिए इस तरीके से कस्टर्ड और ठंडा ठंडा सर्व कीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। बस एक बात का आप ज़रूर ध्यान रखिए, कस्टर्ड पाउडर का यूज हमेशा ठंडे दूध में करें। ठंडे ठंडे दूध में ही कस्टर्ड पाउडर डालें, फिर उसे घोलें तो अच्छे तरीके से घुल जाएगा, गिठलियाँ और दाने नहीं पड़ेंगे। और इसे फ्रिज में रखने के बाद ही सर्व करें जब ये ठंडा हो जाए। तो ठंडा ठंडा कस्टर्ड बनाइए, खाइए और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। पसंद आती है हमारी recipe तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स।
बेल आइकन तो ज़रूर दबाएँ और हमें कमेंट करें कैसी लगती है हमारी recipe.